हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learningwithgautam YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं क्लास 12th political science के most VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है वो हेग में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसने द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? किसने ना द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो ये किया था मोहम्मद अली जिन्ना ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मोहम्मद अली जिन्ना ने द्विराष्ट्र सिद्धांत के प्रतिपादन किया था। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी किस दल के नेता थे? तो ये जो थे डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी, ये भारतीय जनसंघ के नेता थे। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। और अगला क्वेश्चन है हमारा कि कश्मीर के भारत में विलय पत्र पर किसने हस्ताक्षर किए थे? तो राजा हरि सिंह ने। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, राजा हरि सिंह ने कश्मीर के भारत में विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उन्नीस सौ छप्पन में भारतीय राज्यों के पुनर्गठन का आधार क्या था? उन्नीस सौ छप्पन में भारतीय राज्यों का जो पुनर्गठन हुआ था तो इसका आधार क्या था? तो इसका आधार जो था वो भाषा था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, भाषा था उन्नीस सौ छप्पन में भारतीय राज्यों के पुनर्गठन का आधार। अगला क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब किया गया था? तो राज्य पुनर्गठन जो आयोग है इसका गठन कब किया गया था? तो इसका गठन 1953 यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि भारत पाकिस्तान विभाजन का आधार क्या बनाया गया था? तो भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ था यानी कि बंटवारा हुआ था, तो इसका आधार क्या बनाया गया था? तो धार्मिक बहुसंख्या का आधार बनाया गया था। धार्मिक बहुसंख्यक यानी कि अलग अलग धर्म के जो लोग थे वही आधार बनाया गया था भारतीय पाकिस्तान विभाजन का यानी कि बंटवारा का। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे ये स्वतंत्र भारत के प्रथम यानी कि पहले गृह मंत्री थे। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि गोवा भारतीय संघ का राज्य किस वर्ष हुआ था? तो गोवा जो था ये उन्नीस सौ सतासी में भारतीय संघ का राज्य घोषित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ादी मिलते ही भारत की चौथी प्रमुख चुनौती किसे कहा गया था? किसे कहा गया था? तो ये कहा गया था अंग्रेजों को। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आज़ादी मिलते ही भारत की जो चौथी प्रमुख चुनौती थी वो अंग्रेज थे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के विभाजन के कारण कितने लोगों को अपने घर बार छोड़कर बाहर जाना पड़ा था? तो अस्सी लाख लोगों को। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। भारत के विभाजन के बाद यानी कि भारत के बंटवारे के बाद अस्सी लाख लोगों को अपना घर बार सब कुछ छोड़ करके बाहर जाना पड़ा था। अगला क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में दो राष्ट्रों के साथ अस्तित्व में आए ऐसा किस कारण हुआ था? ऐसा किस कारण से हुआ था? तो ऐसा हुआ था द्विराष्ट्र सिद्धांत के कारण से। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में दो राष्ट्र एक साथ आए अस्तित्व में आए थे, ऐसा जो हुआ था ऐसा किस कारण से हुआ था? तो द्विराष्ट्र सिद्धांत के कारण से हुआ था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा कि संविधान ने किस भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया है? तो संविधान ने हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हिंदी भाषा को। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किसके काल में हुआ था? तो भारत में जो राष्ट्रीय राष्ट्र बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था ये इंदिरा गांधी के काल में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इंदिरा गांधी के काल में। अगला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना में औद्योगिकरण पर विशेष बल दिया गया था। किस पंचवर्षीय योजना में बल दिया गया था? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में औद्योगिकरण पर विशेष बल दिया गया था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विराष्ट्र की बात किसने कही थी? द्विराष्ट्र सिद्धांत की जो बात थी वो किसने कहा था? तो मुस्लिम लीग के लोगों ने द्विराष्ट्र सिद्धांत की बात कही थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आंध्र प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो आंध्र प्रदेश जो था इसको अलग राज्य का दर्जा वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में दिया गया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में आंध्र प्रदेश को अलग राज्य का दर्जा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने राज्य पुनर्गठन आयोग कब बनाया था? तो केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उन्नीस सन 1960 में जन आंदोलन के कारण बम्बई राज्य दो भाषाई आधार पर किन किन राज्यों में विभक्त हो गया था, यानी कि बट गया था? तो ये बट गया था गुजरात और महाराष्ट्र राज्य के अंदर। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सन 1960 में जन आंदोलन के कारण क्या हुआ था, बम्बई जो था ये दो भाषा दो राज्यों में बट गया था और भाषा के आधार पर ये बंटवारा हुआ था। तो कौन कौन वो दो राज्य था जिसमें कि बट गया था बम्बई? तो बम्बई जो था ये गुजरात और महाराष्ट्र राज्य में बट गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि स्वतंत्र हैसियत रखने वाले रजवाड़ों की संख्या सन उन्नीस सौ सैंतालीस में कितनी थी? कितनी थी? तो पाँच सौ बासठ थी। स्वतंत्र हैसियत रखने वाले रजवाड़ों की जो संख्या थी सन उन्नीस सौ सैंतालीस में वो कितनी थी? तो पंद्रह पाँच सौ बासठ थी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और देखिए अभी तक आप लोग इस पीडीएफ को नहीं लिए तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो इस पीडीएफ को ले चुके हैं, जो लोग भी इस पीडीएफ को ले लिए वो वीडियो को थोड़ा स्किप करके थोड़ा आगे से अगले क्वेश्चन से देख लीजिएगा। जो लोग अभी तक इस पीडीएफ को नहीं लिए उन लोगों को बता देते हैं किस किस तरह से आप लोग इस पीडीएफ को लेकर के बहुत ही कम समय और बहुत ही बढ़िया तरीके से इस पीडीएफ को लेकर के आप लोग तैयारी को कर सकते हैं। तो इस पीडीएफ में आपको मिलेगा क्या क्या, तो आपका जो भी आर्ट्स सब्जेक्ट हो, आर्ट्स में कोई भी आपका सब्जेक्ट हो सकता है, जो भी आपका पाँच सब्जेक्ट होगा उस पाँचों सब्जेक्ट का पीडीएफ आप लोगों को मिलेगा और सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों का मिलेगा। आपका पाँच सब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, चाहे आपका हिंदी हो, हिस्ट्री हो, politicalscience हो, इंग्लिश हो, ज्योग्राफी हो, म्यूजिक हो, होम साइंस हो, साइकोलॉजी हो, सोशियोलॉजी या इकोनॉमिक्स हो, इसी दस में से कोई आपका पांच सब्जेक्ट होगा तो उस पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ आप लोगों को मिलेगा और इसमें आपको ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों मिलेगा। अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं यानी कि आपका सब्जेक्ट क्या होगा तो politicalscience होगा। तो एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको बता देते हैं कि अगर आप लोग politicalscience का पीडीएफ लीजिएगा तो आप लोग को politicalscience में क्या क्या मिलेगा। तो politicalscience का अगर आप लोग पीडीएफ लीजिएगा तो इसमें आपको 500 Objective Question मिलेगा। ये 500 Objective Question किस तरह से रहेगा, तो जितने भी आपके चैप्टर है, जैसे कि politicalscience में टोटल 18 चैप्टर है, तो 18 चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट Objective Question है चैप्टर वाइज, हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज जितने भी इंपॉर्टेंट Objective Question है सब इस पीडीएफ में ऐड किया गया एक ही पीडीएफ में। और क्या मिलेगा आपको politicalscience में, तो आप और आपको मिलेगा लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न चैप्टर वाइज मिलेगा, यानी कि आपको politicalscience का chapter wise important subjective question answer भी मिलेगा और सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर में आप लोगों को लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मिलेगा, जो कि टोटल सौ के करीब ये क्वेश्चन रहेगा, ठीक है ना, जो लगभग पचहत्तर के करीब ये क्वेश्चन रहेगा, सौ तो रहेगा आपको हिंदी में, ठीक है। इस तरह से आपको ये politicalscience में पीडीएफ मिलेगा। इस पीडीएफ को लेकर के आप लोग बहुत ही कम समय, बहुत ही कम समय, बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हैं। किस तरह से तैयारी कर सकते हैं politicalscience को लेकर के वो आपको बता देते हैं। और आपको एक सब्जेक्ट का पीडीएफ नहीं मिलेगा, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट होगा ना पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा। और पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखें। पच्चीस रुपये इसीलिए रखें ताकि हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सकेगा, अफोर्ड कर सकेगा और अपने आने वाली बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही कम समय में और बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकेगा। किस तरह से लेना है तो ये देख सकते हैं, नंबर है Seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पर आप लोग फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर सकते हैं। जैसे ही नंबर आप लोग फोन पे, गूगल पे या पेटीएम में डालिएगा, नाम आ जाएगा गौतम कुमार। उस पर आपको क्या करना है, पच्चीस रुपया डाल देना, उसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोगों को इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज देना, ठीक है। और आपका जो भी सब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट बता दीजिएगा। ऐसा नहीं करना है कि स्क्रीनशॉट भेजने को आप लोग सिर्फ आर्ट्स लिख देते हैं। कई बच्चे ऐसा करते भी हैं कि आर्ट्स लिख देते हैं तो फिर उनको फोन करके या फिर मैसेज करके पूछना पड़ता है कि तुम्हारा कौन कौन सा सब्जेक्ट है आर्ट्स में, वो बताओ, तो फिर उसके बाद देंगे। तो उसके बाद क्या होता है, टाइम वेस्ट हो जाता है मेरा भी और आपका भी। इसलिए आप लोग क्या कीजिएगा, पहले ही आप लोग अपना सब्जेक्ट बता दीजिएगा, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट होगा पांच सब्जेक्ट बता दीजिएगा और स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, आप लोगों को जो पीडीएफ होगा आपको मिल जाएगा। अब इस पीडीएफ को लेकर के ना आप लोग बहुत ही कम समय बहुत ही बढ़िया तरीके से किस तरह से तैयारी कर सकते हो वो आपको बता देते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं कि आपको अगर ज्योग्राफी, ज्योग्राफी या politicalscience ना देख, politicalscience का जो पीडीएफ लीजिएगा इसमें आपको कितना मिलेगा, पाँच सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। किसी का ज्योग्राफी भी हो सकता है, ज्योग्राफी में आपको पाँच सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। तो इस सबको आप तैयार किस तरह से कीजिएगा, जो इतना क्वेश्चन है इतना क्वेश्चन को आप तैयार किस तरह से करिएगा। तो एग्जाम्पल के तौर पर बताते हैं, अगर आप लोग politicalscience का सब जैसे पीडीएफ लीजिएगा तो इसको आप लोग सिर्फ और सिर्फ आठ से सात आठ घंटा में किस तरह से तैयारी कर सकते हैं, आठ घंटा में किस तरह से तैयारी कर सकते हैं politicalscience को वो बताते हैं। politicalscience में टोटल चैप्टर है अठारह, हर एक चैप्टर में बीस से पच्चीस तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा जो कि इंपॉर्टेंट है, उस पीडीएफ में ऐड कर दिए। तो आपको क्या करना है, हर एक चैप्टर पर आधा आधा घंटा टाइम देना है। अठारह चैप्टर है, आधा घंटा टाइम दिए, कभी किसी चैप्टर में बीस पच्चीस मिनट भी टाइम दे दिए तो आठ से नौ घंटा में आपका क्या हो जाएगा, पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आपका पचास नंबर तो पक्का हो गया, ठीक है। अब बचा पचास नंबर का काम जो कि बचा सब्जेक्टिव क्वेश्चन। अब सब्जेक्टिव क्वेश्चन पे क्या आपको करना है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन पे भी हर एक क्वेश्चन पे अगर जैसे चैप्टर हर एक चैप्टर पे देखना है, किसी चैप्टर में ज़्यादा क्वेश्चन है, एक दो चार क्वेश्चन है, किसी में तीन चार क्वेश्चन है, किसी में एक ही क्वेश्चन है, तो हर एक चैप्टर पे डिफर करता है, ठीक है ना। तो हर एक चैप्टर पे आप लोग आधा घंटा पंद्रह मिनट, आधा घंटा पंद्रह मिनट इस तरह से टाइम दीजिएगा तो आपका politicalscience जो होगा, जो टोटल अठारह चैप्टर है, अठारह चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ आपके जैसे दस से बारह तेरह चौदह घंटे में कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि अगर एक दिन पूरा दिन आप लोग अच्छे तरीके से सुबह से शाम तक, सुबह सात बजे से शाम के सात बजे तक अच्छे तरीके से बीच में आप लोग रेस्ट करके, ऐसा नहीं कि पढ़ते रहना, अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं तो आपका पूरा जो politicalscience है वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसी तरह से आप लोग ज्योग्राफी अगर सब्जेक्ट हो, हिंदी सब्जेक्ट हो या कोई भी सब्जेक्ट हो, म्यूजिक हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, उसका तैयारी आप लोग इसी तरह से कर सकते हैं और बहुत ही कम समय। अगर आप लोग इतना कर लेते हैं तो इसके अलावा आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में एक भी क्वेश्चन इसके बाहर से पूछा ही नहीं जाएगा। जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में नाइन्टी नाइन परसेंट क्वेश्चन जो होगा वो इसी पीडीएफ से पूछा जाएगा। क्यों पूछा जाएगा? क्योंकि इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, chapter wise important objective question और सब्जेक्टिव क्वेश्चन सब इसमें ऐड कर दिए। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे इस पीडीएफ को ले चुके हैं, आप लोग भी चाहें तो आप लोग भी ले सकते हैं। और एक और बार बात आप लोगों को बता देते हैं, क्योंकि आप लोग बहुत सारे बच्चे कॉल करने लगते हैं कि सर एक पीडीएफ का प्राइस पच्चीस रुपया है या सब पीडीएफ का प्राइस पाँच पच्चीस रुपया है। तो आपका जो भी सब्जेक्ट हो, जो भी पाँच सब्जेक्ट हो या किसी किसी का एक्स्ट्रा में एक सब्जेक्ट रहता है तो किसी का छः भी रह सकता है सब्जेक्ट। जो भी आपका पाँच या छः सब्जेक्ट हो वो पाँच और छः सब्जेक्ट दोनों पीडीएफ का जो प्राइस है, जो आप पाँच लीजिए या छः लीजिए, सभी का जो प्राइस है सिर्फ पाँच और सिर्फ पच्चीस रुपया ही है। पच्चीस रुपया आप लोगों के लिए रखें ताकि हर एक बच्चा जो है, जितना भी बच्चा है वो इस पीडीएफ को ले सकेगा और अपने आने वाले बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही कम समय में तैयारी कर सकेगा। जो लोग अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े वो तो उसके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा रामबाण पड़ा है, आप लोग भी इसको ले लीजिए। जो भी अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े उनके लिए रामबाण है। इस पीडीएफ को लेकर के आप लोग बहुत ही कम समय बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हैं। और जो लोग पहले से अपना सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं तो इसको लेकर के रिवीजन कर सकते हैं, देख सकते हैं इसमें जो क्वेश्चन है उनसे बनता है कि नहीं, क्योंकि इसमें उसी लेवल के क्वेश्चन ऐड किए गए, वही सब क्वेश्चन ऐड किए गए जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और वही सब क्वेश्चन आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम में आएंगे जो कि इसमें ऐड किए गए, ठीक है।
तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं और इसमें आपको सब सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा। जो भी आपका पांच सब्जेक्ट हो देख सकते हैं यहाँ पे, जो भी आपका पांच सब्जेक्ट होगा उस पांचों सब्जेक्ट को देख लीजिए और अपना मैसेज करके बता दीजिए, उसका पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा। सिर्फ उर्दू का नहीं मिलता है, मैथिली का नहीं मिलता है, तो वो सब मेरे पास नहीं। इसके अलावा आपका जो भी सब्जेक्ट है उसका पीडीएफ जो होगा आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कश्मीर के भारत में विलय पत्र पर किसने हस्ताक्षर किए थे? तो राजा हरि सिंह ने कश्मीर में भारत के विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में लौह पुरुष की संज्ञा किसे दी गई है? तो भारत में लौह पुरुष की जो संज्ञा है सरदार वल्लभ भाई पटेल को दिया गया, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत के प्रथम आम चुनाव के समय देश में, देश में कितने लोग साक्षर थे? भारत में जिस समय पहला आम चुनाव हुआ था उसमें कितने प्रतिशत लोग जो थे पूरे भारत में, पूरे देश भर में साक्षर थे, यानी कि पढ़े लिखे थे? तो केवल पंद्रह फीसदी लोग ही, देश में जितने भी लोग थे उसके सिर्फ पंद्रह प्रतिशत लोग ही भारत के प्रथम आम चुनाव के समय साक्षर थे, यानी कि पढ़े लिखे थे। अगला क्वेश्चन है हमारा कि संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि साम्यवादी समूह का उभार भारत में कब हुआ था? तो साम्यवादी समूह का जो उभार हुआ था भारत में वो सन उन्नीस सौ बीस के दशक में हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, सन उन्नीस सौ बीस के दशक में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनसंघ के संस्थापक और अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय जनसंघ के संस्थापक और अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी थे। डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी जो थे ये भारतीय जनसंघ के संस्थापक और अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था तो वर्ष उन्नीस सौ पचास में, नाइनटीन फिफ्टी में, उन्नीस सौ पचास में भारत में निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में का संविधान छब्बीस जनवरी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हुआ, जिसे कब लागू किया गया था? तो भारत का संविधान था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को तैयार हुआ था, ये लागू किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। याद रखिएगा, भारत का जो संविधान था ना ये छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार कर लिया गया था, लेकिन इसे लागू किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। याद रखिएगा इसको कि संविधान जो लागू हुआ था वो लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, लेकिन इसको तैयार कर लिया गया था छब्बीस जनवरी उनचास को ही। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत में चुनाव आयोग का गठन जनवरी उन्नीस सौ पचास में हुआ था, जिसके प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे? भारत में जो चुनाव आयोग का गठन हुआ था वो जनवरी उन्नीस सौ पचास में हुआ था, तो इसके प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे? तो सुकुमार सेन थे इसके प्रथम चुनाव आयुक्त। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। याद रखिएगा कि भारत में चुनाव आयोग का जो गठन जनवरी उन्नीस सौ पचास में हुआ था उसके प्रथम चुनाव आयुक्त जो थे वो सुकुमार सेन थे। अगला क्वेश्चन हमारा, प्रथम लोकसभा चुनाव कितने मतदाता भारत में थे? क्वेश्चन हमारा कि प्रथम लोकसभा जब चुनाव हुआ था उस समय में कितने मतदाता यानी कि वोट देने वालों की संख्या कितनी थी भारत में, कितनी थी? तो सत्रह करोड़ थी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्रथम लोकसभा लोकसभा चुनाव के समय भारत में मतदाताओं की जो संख्या थी वो सत्रह करोड़ थी। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत का प्रथम चुनाव किस वर्ष संपन्न हुआ था? भारत का पहला जो चुनाव था वो किस वर्ष संपन्न हुआ था? तो सन उन्नीस सौ इक्यावन में भारत का प्रथम आम चुनाव जो था वो संपन्न किया गया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे Abdul Kalam Azad, option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में तृतीय आम चुनाव कब संपन्न हुआ था? भारत में तृतीय यानी कि तीसरा आम चुनाव जो था वर्ष उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में भारत में तृतीय आम चुनाव जो था वो संपन्न किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो आचार्य नरेंद्र देव। आचार्य नरेंद्र देव जो थे ये कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक माने जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सन उन्नीस सौ उनतीस में नेशनल रिवोल्यूशनरी पार्टी की स्थापना किस देश में हुई थी? तो मैक्सिको देश में सन उन्नीस सौ उनतीस में नेशनल रिवोल्यूशनरी पार्टी की स्थापना की गई थी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मैक्सिको देश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई थी? यानी कि बीजेपी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में हुई थी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। याद रखिएगा भारतीय जनता पार्टी जो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अस्सी में। और देखिए आप लोगों ने सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी ऑलरेडी करवा चुके हैं, यानी कि politicalscience के जो भी लघु उत्तरीय प्रश्न हो या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हो वो सब आपको ऑलरेडी करवा चुके हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप लोग चाहें तो चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में भी जाके जो भी इसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन है और इसका लॉन्ग क्वेश्चन है सब्जेक्टिव में वो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत के पहले आम चुनाव में दूसरे स्थान पर कौन सी पार्टी थी? तो भारत के पहले आम चुनाव में दूसरे स्थान पर सोशलिस्ट पार्टी थी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। याद रखिएगा कि भारत का जो पहला आम चुनाव हुआ था ना उसके पहले स्थान पर नहीं, दूसरे स्थान पर कौन सी सोशलिस्ट पार्टी थी? तो कौन सी पार्टी थी? तो सोशलिस्ट पार्टी थी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दूसरे आम चुनाव में सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी उभर कर आई थी। दूसरा आम चुनाव जो हुआ था उसमें सबसे बड़ी कौन सी राजनीतिक पार्टी जो थी उभर कर सामने आई थी? तो कम्युनिस्ट पार्टी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दूसरा आम चुनाव भारत में किस वर्ष हुआ था? तो दूसरा आम चुनाव जो था ये भारत में सन उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था और तीसरा आम चुनाव जो था वो उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। अगला क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा आम चुनाव भारत में कब संपन्न किया गया था? तो उन्नीस सौ बासठ और तिरसठ, इसमें कहाँ तिरसठ है, तिरसठ उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, ऑप्शन नंबर इसका एक मिनट, उन्नीस सौ बासठ में, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। तीसरा आम चुनाव जो था वो भारत में संपन्न हुआ था उन्नीस सौ बासठ में और दूसरा आम चुनाव जो था वो संपन्न हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में। दोनों का आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, नेहरू के निधन के बाद उनका राजनीतिक उत्तराधिकारी कौन बना था? तो उनका राजनीतिक उत्तराधिकारी जो था वो लाल बहादुर शास्त्री बने थे, यानी कि लाल बहादुर शास्त्री नहीं होगा इसका, इसका तो होगा इसका, हाँ लाल, ये क्वेश्चन गलत दे दे क्योंकि इसमें ऑप्शन दिया ही नहीं हुआ है, ये क्वेश्चन गलत है, आप लोग इसको छोड़ दीजिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, कांग्रेस के युवा तुर्कों में किसे जाना जाता है? कांग्रेस के युवा तुर्कों में चंद्रशेखर आजाद को जाना जाता है, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर जो थे ये जाति विरोधी आंदोलन के नेता थे। भीमराव अंबेडकर कौन थे? तो जाति विरोधी आंदोलन के नेता थे। अगला क्वेश्चन है, प्रथम चुनाव हेतु भारत के चुनाव आयोग ने देश के कितने अधिकारियों और पदाधिकारियों को प्रशिक्षित किया था? कितने अधिकारियों को? तीन लाख से अधिक अधिकारियों को, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्रथम आम चुनाव हेतु आयोग ने देश के कितने अधिकारी? तो तीन लाख से अधिक अधिकारी और पदाधिकारी को प्रशिक्षित किया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनसंघ ने उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में कितने सीटें प्राप्त की थी? तो जनसंघ ने उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव में तीन सीटें प्राप्त की थी, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी, तीन सीटें। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, सन उन्नीस सौ उनसठ में केंद्र सरकार ने केरल में किस पार्टी को बर्खास्त कर दिया था? तो सन उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ उनसठ में केंद्र सरकार ने कम्युनिस्ट पार्टी को बर्खास्त कर दिया था, यानी कि ऑप्शन इसका हो जाएगा सी, कम्युनिस्ट पार्टी को, याद रखिएगा इसको। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कांग्रेस पार्टी की स्थापना भारत में कब हुई थी? तो सन अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम की पहल पर कांग्रेस पार्टी की स्थापना की गई थी भारत में सन अठारह सौ पचासी में, और इसकी पहली महिला अध्यक्ष जो थी वो एनी बेसेंट थी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आंदोलन की अगुवाई भारत में किसके द्वारा की गई थी? तो राष्ट्रीय आंदोलन की जो अगुवाई है वो भारत में कांग्रेस के द्वारा की गई थी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन की जो अगुवाई है वो कांग्रेस के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष केंद्र में पहली बार गैर कांग्रेस सरकार बनी थी? किस वर्ष केंद्र सरकार जो बनी थी तो वहाँ पर केंद्र सरकार में गैर कांग्रेसी सरकार किस वर्ष बनी थी? तो वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में पहली बार भारत में गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी, ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। ठीक है, इसी के साथ वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हुआ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि हम करेंगे politicalscience के सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को, जो कि ऑलरेडी और भी क्वेश्चन बता चुके हैं और, और भी क्वेश्चन को करेंगे सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को। और आप लोग को पीडीएफ के बारे में बताई थी, आप लोग भी चाहें तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं। इसमें आप लोगों को सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा, जो भी आपका पाँच सब्जेक्ट होगा। इस पीडीएफ का प्राइस सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपया इसलिए रखें ताकि हर एक बच्चा इसको अफोर्ड कर सकेगा। किसी बच्चे के पास ऐसा कोई एक्सक्यूज नहीं होगा, कोई पीडीएफ को अफोर्ड नहीं कर सकता, ले नहीं सकता। हर एक बच्चा इस पीडीएफ को ले सके, अफोर्ड कर सके, इसलिए इस पीडीएफ का जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपया रखें। आप लोग भी चाहें तो आप लोग भी ले सकते हैं। नंबर बता दिए, ये नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine. इस नंबर पर आप लोग फोनपे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी करके आप लोग क्या कीजिएगा, इस नंबर पर फोनपे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर दीजिएगा, उसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसी नंबर के व्हाट्सएप पे भेज देना और आपका जो भी पाँच सब्जेक्ट होगा वो आप लोग पाँचों सब्जेक्ट बता दीजिएगा और इसका पीडीएफ ले लीजिएगा। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।